यूपीएससी के लेटरल एंट्री मामले में बिहार की सियासत एक बार फिर से गर्म होते जा रही है, क्योंकि अब तक विपक्ष के द्वारा इस बात का आरोप लगाया जा रहा था कि एनडीए और भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के द्वारा जो है आरक्षण को बाई प्रोसेस खत्म करने का प्रयास किया जा रहा है। लेकिन अब जो है एनडीए में भी इस बात को लेकर के फूट पड़ना शुरू हो चुका है और एनडीए की कई पार्टियों ने इसका विरोध कर दिया है। कल हमने आपको बताया था कि कैसे पहले तेजस्वी प्रसाद यादव विरोध करते हैं, उसके बाद चिराग पासवान भी अपनी ही सरकार का विरोध कर देते हैं और अब इस मामले में नया मोड़ आ चुका है, क्योंकि जनता दल यूनाइटेड का भी साथ जो है चिराग पासवान और तेजस्वी यादव को मिल चुका है और एनडीए में भारतीय जनता पार्टी जो है एक तरह से अकेले पड़ती जा रही है। अब पूरी खबर क्या है, क्या है पूरा प्रोसेस और किस किस कारण से ये सब हो रहा है, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। याद कीजिए, कल हमने आपको बताया था कि कैसे यूपीएससी ने lateralentry के द्वारा जो है 45 पदों पर वैकेंसी निकाली है, जो उप सचिव, सचिव और सहायक सचिव के तौर पर कार्य करेंगे लोग। और इन लोगों के लिए जो 45 लोगों की वैकेंसी निकाली गई है, 45 रिक्त पदों के लिए, इस पर आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं है। इसका अर्थ ये हुआ कि जो व्यक्ति आएगा उसका इंटरव्यू किया जाएगा और फिर मेरिट के आधार पर तय किया जाएगा कि किसका सिलेक्शन होना है और किसका नहीं होना है। और इस कारण से इसमें आरक्षण का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। मतलब ये कि आप जनरल से हो या एससी एसटी या ओबीसी समुदाय से, आपको जो है आरक्षण का कोई फायदा नहीं मिलेगा, आपको मेरिट क्रॉस करना पड़ेगा और तभी जाकर के आपका सिलेक्शन होगा। मतलब ये पूरी तरीके से मेरिट पर आधारित वैकेंसी है और इस कारण से इसका विरोध जो है खूब हो रहा है। पहले तेजस्वी प्रसाद यादव सोशल मीडिया के माध्यम से हमला बोलते हैं, केंद्र सरकार पर निशाना लगाते हैं और कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जो है सुनियोजित तरीके से आरक्षण को खत्म करने का काम कर रही है और एनडीए के जितने भी घटक दल हैं इन सब चीजों में उनका साथ दे रहे हैं, ताली पीट रहे हैं। उसके बाद चिराग पासवान का बयान आता है और वो इस बात का विरोध कर देते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो वैकेंसी लाया गया है या फिर सरकार के द्वारा जो वैकेंसी लाया गया है ये सरासर गलत है और हम आरक्षण को खत्म होने नहीं देंगे, इसके लिए हम विरोध में आवाज उठाएंगे। और अब जनता दल यूनाइटेड ने भी अपना रुख स्पष्ट कर दिया है। जनता दल यूनाइटेड के नेता केसी त्यागी जो है मीडिया वालों से बातचीत करते हुए ये कहते हैं कि सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए, बाबा साहेब के मूल्यों को का पालन करना चाहिए कि हम लोग लोहिया को मानने वाले लोग हैं और हमारा मानना यह है कि समाज के जिस वर्ग को पिछड़ेपन के आधार पर छूट दी गई थी उन लोगों से छूट छीना नहीं जा सकता है उनको आरक्षण दिया जाना चाहिए। उसके बाद केसी त्यागी ये तक कह देते हैं कि सरकार ऐसे फैसलों के जरिए विपक्ष को मुद्दा दे रही है और सरकार को ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। मतलब ये कि अब एनडीए में इस चीज को लेकर के फूट पड़ना शुरू हो गया है। मेरिट के आधार पर जो वैकेंसी निकाली गई है, इस वैकेंसी को लेकर के एनडीए के ही अलग-अलग पार्टी जो है इस बात का विरोध कर रहे हैं और अपना विरोध दर्ज करवा रहे हैं और इस कारण से ये लग रहा है कि एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी का साथ जो है टीडीपी ने दिया है। टीडीपी के मुताबिक ये लेटरल एंट्री जो है ये बिल्कुल सही है और सरकार को मेरिट के आधार पर ही चयन करना चाहिए। बकौल टीडीपी, टीडीपी ये कहती है कि मेरिट के आधार पर गए लोग जो होंगे उनके पास जानकारी अच्छी होगी, वो लोग और ज्यादा बेहतर काम कर पाएंगे और इस कारण से सरकार का इसमें विरोध नहीं होना चाहिए। लेकिन फिलहाल जो है भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे को लेकर के बिहार में बिल्कुल अकेले पड़ चुकी है, क्योंकि एनडीए की तमाम घटक दल जो बिहार के हैं वो लगभग इसका विरोध कर दिए हैं और लगभग लोगों ने इसको बता दिया है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता जो हैं वो आरक्षण विरोधी काम कर रहे हैं और विपक्ष को मुद्दा दे रहे हैं। बाकी इस खबर को लेकर के अब आप क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है कि क्या सच में भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो है इस वैकेंसी को ला करके आरक्षण विरोधी काम किया जा रहा है? अपनी राय स्पष्ट कीजिएगा और कमेंट के माध्यम से हम तक भेज दीजिएगा। बाकी इससे जो कुछ भी जुड़ा अपडेट आएगा हम आप तक लाते रहेंगे। तब तक आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।